वेल दोस्तों, मेरा नाम है darpan shrivastava और आप मेरे साथ जुड़ चुके हैं आपके अपने चैनल।
filmi filmonia <laughs>
देखो मैंने नहीं बोला, भाई ने बोल दिया। <laughs> Sagar wahi इनका नाम है और सागर आ, सागर ने और मैंने एक वेब सीरीज की है जो एम एक्स प्लेयर पे आएगी।
वेब सीरीज की है साथ में,
नाम बताओ किस पे आएगी?
माधुरी टॉकीज एम एक्स प्लेयर पे।
पक्का? कब कब उम्मीद कब है?
हम्म जरूर देखिएगा आप लोग, अराउंड मार्च में रिलीज होने की उम्मीद है उसकी।
हाँ, तो मार्च में आने वाली, वो देखिएगा, बड़ी कमाल की है। और भाई ने लीड किया उसमें, लीड ही, मतलब हीरो था उसमें, और मैंने छोटा सा किरदार किया था।
अरे छोटा नहीं, बहुत ही कमाल का रोल है इनका भी, बेहतरीन रोल है, जरूर देखिएगा आप लोगों को, तब पता चलेगा।
<laughs> तो सागर आ, कमाल के एक्टर, मेरे साथ पहले काम कर चुका, हम दोनों ने बहुत मज़ा किया था डेढ़ महीना बनारस में।
बनारस में
और अभी मैं सेट पर आया हूँ Nimki mukhiya के, नहीं सॉरी, Nimki Vidhayak, विधायक बन चुके।
Nimki mukhiya जो अब विधायक हो गया, उसका सीजन टू है।
हाँ, क्योंकि अक्सर लोगों को nimki mukhiya ही याद रहता है, मुझे भी nimki mukhiya ही याद रहता है, बट फाइनली वो Nimki Vidhayak हो गया।
हाँ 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 हाँ,
और आज मुझे सौभाग्य मिला कि सेट पर आऊँ और चीज़ें दिखाऊँ, क्योंकि आपने ही मुझसे कहा था कि सर एक बार जाओ ना विधायक के सेट पर, Nimki Vidhayak के सेट पर जाके दिखाओ। तो
नहीं बहुत टाइम से ये बोल रहे थे आना है, कोऑर्डिनेशन नहीं हो पा रहा था और फाइनली आज आ ही गए हमारे साथ।
और फाइनली सागर ने और श्रुति मैम, श्रुति उल्फत जी जो जो इनकी माँ बनी है, उन्होंने, इन दोनों ने मुझे कहा आ जाओ, और मैंने कहा मैं आता हूँ।
जो गंगा देवी जी जो इसमें मेरी माँ बनी,
तो फाइनली भाई मैं आ गया। और सही बताऊँ तो तुम्हें देख के बड़ा मज़ा आया, बड़ा सुकून सा मिला, क्योंकि अ, अभी किसी ने कहा था कि आपके पापा हैं क्या।
सच में <laughs> शक्ल इतनी मिल रही है, सब कोई सेट में बोल रहे हैं अरे आज parag के पापा आए हुए, parag के पापा ने कहा हाँ मेरे पापा हैं। <laughs>
<laughs> तो ये सुन के बड़ा अच्छा लगा। और वैसे देखा है तो तुम यार बेटे ही हो मेरे, है ना, और जो मोहब्बत है,
नहीं, एज अ ह्यूमन बीइंग पता नहीं आप लोग कितना नज़दीक से जानते हैं, इनके जैसा इंसान बहुत ही कम लोग होंगे, मतलब बहुत अच्छे ह्यूमन बीइंग है, बहुत अच्छे, मतलब लगता ही नहीं है मेरे पापा की एज, पापा से बड़े ही होंगे मगर हैं एकदम दोस्त जैसे, सच में।
सो स्वीट भाई। अरे यार
मतलब ऐसी बॉन्डिंग है कि I can't tell.
क्या बात है। एनीवे, मुद्दे पे आते हैं।
हाँ,
Nimki Vidhayak, आ, क्या कहेंगे Nimki Vidhayak से कितना, मतलब ये कैरेक्टर करके या कितना जुड़ पाए इससे आप Nimki Vidhayak से?
uh, इसमें जो मेरा कैरेक्टर है एक बिगड़ी औलाद का है, जो शराबी रहता है, नशे में एकदम डूबा रहता है। हालांकि मैं रियल लाइफ में दारू भी नहीं पीता हूँ, सच बात तो ये है।
<laughs> नहीं पीता है भाई साहब।
तो मुझे जब ये रोल मिला तो मुझे लगा अरे यार अब तो एकदम डिफरेंट चीज़ है, इसमें मेरे लिए चैलेंजिंग चीज़ है, अब जो करके दिखाना दिखाओ सागर।
हाँ हाँ,
पहले दिन गए, एकदम पहले दिन मेरा शॉट था श्रुति के साथ था, तो मैं पी के जाता हूँ, मेरी माँ हॉस्पिटल में होती है, पी के जाना एकदम पी के, अरे माँ तुम यहाँ, मतलब मैंने कहा अरे भाई आज फुल ऑन, अब मौका मिला है दिखाने का, दिखा दो सागर।
दिखा दूँ है, हाँ। फिर
तो मज़ा आया, मतलब ये रोल एकदम डिफरेंट होता है, मेरे कैरेक्टर से एकदम अलग है, तो मैं एंजॉय कर रहा हूँ इसको, एकदम अलग है बहुत।
तो मज़ा आया। इनफैक्ट इनफैक्ट श्रुति का भी जो कैरेक्टर है बिल्कुल अलग है। मैंने मैंने आज तक कभी श्रुति को इस तरह का कैरेक्टर करते हुए देखा, फर्स्ट टाइम देखा है और बड़ा मज़ा आया मैंने देखे, जो उन्होंने टोन पकड़ी है बिहार की, कमाल है।
हाँ, फर्स्ट टाइम वो कर रही हैं। हाँ हाँ,
तो आ, आपको कितने साल हो गए इंडस्ट्री में?
मुझे अराउंड साढ़े चार साल हो रहे हैं मुंबई आए हुए हो गए।
साढ़े चार साल हो गए मुंबई।
हाँ, मैंने पहला शो किया था चैनल we का इश्क अनप्लग्ड, उसमें मैं नेगेटिव लीड था।
कितने शो कर लिए, क्या क्या? ओह अच्छा, और उसके बाद
हाँ, उसके बाद फिर मैंने एड्स किए बहुत सारे।
एड्स की? अच्छा,
हाँ, एड्स किए बहुत सारे। I am a theatre artist.
Okay ओके।
हाँ, मैंने पहले मैं मैं इलाहाबाद का रहने वाला हूँ, पहले तो मैं ये बता दूँ आप लोगों को।
और
तो मैं घर से छुप के जाता था, घर वाले सोचते थे कहाँ जा रहा है, मैं थिएटर करता था। तो वहाँ पे स्कूलिंग अटेंडेंस होता था। अर्ली मॉर्निंग एक बैंक के एक टीचर थे, अनिल रंजन भौमिक जी उनका नाम है, तो दो घंटा वर्कशॉप देते थे।
हम्म ओ
तो मैं छुपके से जाता था, मुझे इतना शौक था, जाता था मम्मी मैं जिम जा रहा हूँ, मैं रनिंग करने जा रहा हूँ। तो एक दिन प्ले के पेपर में मेरी फोटो आई, तब वो लोग शौक है, अच्छा तुम्हें ये भी इंटरेस्ट है, ये है।
अच्छा,
फिर धीरे धीरे करके फिर मैंने दिल्ली श्री राम सेंटर गया, मैंने वहाँ से थिएटर किया।
उसका बेनिफिट मिलता है थिएटर, जो आपने थिएटर, मतलब आप क्या कहना चाहेंगे बच्चों को कि थिएटर करना चाहिए?
बहुत बेनिफिट मिलता, ज़रूर ज़रूर मिलता है। मैं तो अगर आपको आना है थिएटर तो बहुत अच्छा है, बहुत ज़रूरी है आपको, मतलब बहुत सीखने मिलेगा। वो एकदम डिटेल में एक एक रस के बारे में हर चीज़, अलग अलग किरदार, इतना वाइड उस लेवल पे आपको सिखा देगा ना, एक कॉन्फिडेंस बहुत आता है थिएटर से, बहुत आता है।
कॉन्फिडेंस बढ़ा, ये बहुत अच्छी बात बोली, बहुत कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है आपका।
हाँ, बढ़ जाता है, क्योंकि आप इतनी ऑडियंस को जब लाइव फेस करते हो ना, तो उससे यहाँ पे तो कट होता है, हम लोग डायलॉग्स बोलते हैं कट हो गया, सही नहीं हुआ, बट वहां पे कोई कट नहीं, आप उस सर्कल पे आ गए, उसके बाद डायरेक्टर भी कुछ नहीं कर सकता, वो दो घंटा आपके होते हैं।
हाँ तो क्या मैं, हाँ कोई रिटेक नहीं, क्या बात है, बिल्कुल सही कहा आपने। मतलब थिएटर करना बहुत ज़रूरी है।
बहुत जरूरी है।
इनफैक्ट मैं चाहता हूँ कि मैं, मतलब मैं कहता हूँ बच्चों को कि बात थिएटर और बात स्कूल की नहीं है। जहाँ जहाँ आपको बेटर फील हो, जहाँ आपको ठीक लगे, मतलब मुझे लगता है मैं थिएटर करके मैं आगे चीज़ों को जल्दी आसानी से सीखूंगा, वो करो।
Right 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 right. हम्म,
किसी को लगता है मैं एक्टिंग स्कूल में जाके सीख सकता हूँ, ऐसे करो।
है ना, वहां पे भी सीखा जा सकता है, बट थिएटर में क्या है कि इतना डाउन टू अर्थ रह के आपको सिखाते हैं ना हर चीज।
क्या बात है,
मुझे आज भी एक चीज याद है, मैं गया था दिल्ली में, फर्स्ट डे गया था, तो कुछ नए नए लोग आए थे, कुछ वर्कशॉप कंबाइंड थी।
हाँ।
स्वरूपा घोष जी उस समय वर्कशॉप ले रही थी, उन्होंने कई फिल्मों में आई हुई हैं।
ओ
तो मैं दो मिनट लेट हो गया था।
हम्म हम्म
तो पहली बात तो वहाँ पे एक मिनट भी लेट हो तो इतना बड़ी चीज, डिसिप्लिन मेंटेन होता है।
बवा बवाल हो जाता है।
हाँ हाँ, तो मैं जाके वहाँ ज़मीन पे बैठ गया, तो मुझे याद है, तो सब क्या हंसे, एक दो लोग वहाँ पे कहते क्यों हंसे, तो उन्होंने बस एक बात बोली, कहते नीचे बैठने वाला इंसान कभी गिरता नहीं, ये हमेशा याद है।
हम्म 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 क्या बात है, क्या बात है यार सागर, तो बहुत अच्छी बात है।
तो <laughs> एक डिसिप्लिन आपको मेंटेन हो जाता है।
तो मतलब थिएटर
सिर्फ थिएटर सिर्फ एक्टिंग के लिए नहीं, आपकी पर्सनैलिटी इतनी डेवलप हो जाती है, आप मैच्योर होते हो, आप टाइम के पंक्चुअल, हर चीज़ से का। थिएटर में आओगे तो आपको ओवरऑल भी बहुत ग्रोथ मिलेगी।
ग्रोथ मिलेगी। साढ़े चार साल में एड्स किए,
हाँ, अराउंड मैंने ट्वेंटी एड्स किए, दो प्रिंट ऐड किए, वो ऐसे ही मतलब मिले मुझे अच्छे, मैंने किए।
और फिर चैनल बी का शो किया, उसके बाद उसके बाद
चैनल we का एक शो किया, उसके बाद मैंने एक एन टी वी का शो किया था, बड़ी देवरानी, हाँ उसमें पैरेलल लीड था।
अच्छा, ओके, Very good,
हाँ, फिर उसके बाद मैंने मैं थिएटर यहाँ मुंबई में भी करता रहा। मैंने गुलजार साहब के छः सात प्ले किए हैं। सलीम आरिफ जी के साथ मैं कंटिन्यू थिएटर करता हूँ, आज भी करता हूँ सलीम आरिफ जी के साथ।
क्या बात। किन के साथ?
हाँ
तो वो अगर कोई नया बच्चा जाए तो वो एंटरटेन करते हैं वो,
हाँ करते हैं, मगर उसमें अगर डेडिकेशन होगा, वो लगन दिखेगी तभी वो रखते हैं मुंबई में, वरना कोई किसी को नहीं रखता थिएटर वाला।
तभी कोई नहीं आता है। सुन लो मेरी बात,
तो हार्ड वर्क बहुत उनको समझ में आ जाता है, इतने साल का उनका एक्सपीरियंस है, तो वो देख के समझ जाते हैं कि इस बच्चे में है।
ये बात
और आज भी अगर सलीम सर नया प्ले करते हैं तो पहला मैसेज मुझे, सागर बेटा ये प्ले कर रहा हूँ, तुम फ्री हो तो आ जाओ, करते ज़रूर है।
क्या बात, क्या बात है, कितना हम्बल होके बात कर रहे हैं <laughs> सागर, बड़ा बड़ा क्यूटनेस है।
<laughs> नहीं, मैं जब आया था मुंबई, आ, मुझे याद है आते ही मैंने सलीम साहब का, मुझे किसी ने रेफरेंस दिया था, मैंने कहा सर थिएटर करना है, मैं रोज़ फ़ोन करता हूँ।
हम्म
उन्होंने कई बार मुझे गुस्से में भी डांट दिया कि अरे बेटा अभी मीटिंग में रखो रखो रखो।
हम्म हम्म
मैं फिर मैंने कहा सर कोई बात नहीं, करता रहा करता रहा। तीसरे महीने फ़ोन आया, बेटा एक प्ले शुरू कर रहा हूँ, अच्छा आके मिलो मुझसे।
क्या बात है।
पहले प्ले में मुझे याद है पृथ्वी में शो था, मैंने कहा कुछ भी मिले, मैंने थिएटर बहुत किया हुआ था, मैं चौकदार का रोल कर रहा था, बस एक आवाज़ थी, एक डायलॉग था मुझे याद है, देहाती लोग किधर जाते हो, गुलजार साहब का गुगली झनक जाए प्ले कर रहा था, वो प्ले किया।
हाँ, क्या बात,
उसके बाद दूसरा प्ले मिला ताजमहल का उद्घाटन, पूरे टाइम स्टेज पे था, one of the lead role किया। फिर मेरी बड़ी तमन्ना थी यार बुक माई शो में मेरा नाम नहीं आता है, मुझे बड़ा सब नो नोन एक्टर्स के, मैंने कहा सागर इस काबिल बनना पड़ेगा तो अब तुम्हारा जाके नाम आएगा।
हाँ हाँ
मेरी जिद थी, मैंने कहा लेके तो ज़रूर आऊँगा मैं।
हाँ,
बहुत हार्ड वर्क करता था। फिर गुलजार साहब का सोलो प्ले किया मैंने, न्यूक्लियर शेर बच्चों का प्ले था, उसमें सबसे ऊपर मैं लीड था सागर भाई।
क्या बात,
उसमें मेरी आंखों में लिटरली आंसू आ गए, तब मुझे लगा कि कुछ भी मिल सकता है, ऐसा नहीं, हार्ड वर्क करो, हर चीज़, हर कोई इंसान हमारे ही जैसा है।
क्या बात है, क्या बात है। समझे बात को, निरंतर प्रयास करो। अगर किसी ने ना कर दिया इसका मतलब वो कभी ना कभी ना कभी हाँ भी करेगा। अगर आप आप में इतना जज्बा, आप में इतना सब्र होना चाहिए कि अगर आप में टैलेंट है तो आप लगातार नॉक करते रहिए, दरवाजे खटखटाते रहिए, एक दिन दरवाज़ा खुलेगा।
ज़रूर ज़रूर।
और अगर आप वो तो दरवाज़ा खोलता ही नहीं है, आपने फिर कहीं दूसरी जगह जाके दरवाज़ा खटखटाना शुरू कर दिया तो सिर्फ खटखटाते रहोगे।
और चार साल में अब तो मेरे ऐसे टर्म से सलीम सर के साथ, मतलब मैं उनके बेटे जैसा हूँ समझ लीजिए, मतलब ऐसी बॉन्डिंग अब इन्हीं से मैं डेढ़ महीने में मेरी ऐसी बॉन्डिंग आप वहां समझ सकते हैं कैसी बॉन्डिंग होगी।
क्या बात <laughs> क्या बात। बहुत ही सरल और बहुत ही बातें से आप समझ गए होंगे किस तरह से बातें करता है, बहुत सीधा सिंपल। हम लोग बनारस में थे, हम पूरी रात मस्ती करते थे, मैंने वीडियो डाले थे फुल पूरी रात, उसमें इसका भी डांस है, अगर वो वीडियो देखोगे बनारस का, मैं डांस कर रहे हैं हम सब लोग, तो Sagar भी था।
<laughs> खूब मस्ती की वहाँ तो, बनारस में बहुत मज़ा किया हमने।
<laughs> फिर उसके बाद आपने फिर ये जो हमने वेब सीरीज
फिर अभी माधुरी टॉकीज वेब सीरीज करके आए बनारस में, जिसमें इनसे मुलाकात हुई हमारी।
<laughs> उसके बाद
फिर अभी उसके बाद ये तो मुझे, मैंने ऑडिशन दिया हुआ था गणपति के पहले दिन, मुझे रात में शूट आया, मैं प्रिपरेशन कर रहा था, मैं बल्कि कुर्ता भी खरीद के लाया, सच में मान्यवर गया कि मुझे जाना है, बप्पा का आशीर्वाद कहो या हार्ड वर्क कहो।
हाँ। <laughs> क्या बात है,
मुझे फ़ोन आया रात में, सर कल से आप ही लॉक हो गए, कल से आपका शूट है। मैंने कहा पहले रोल बताओ। जब मैंने रोल सुना पक्का सब चीज़ें के लिए, मैंने कहा तब तो ज़रूर करूँगा, and I am enjoying it, मज़ा आ रहा है।
हाँ, क्या बात, Very good. तो कितने से अभी कितने टाइम हो गया करते हुए? छः महीने, पाँच महीने हो गए, पाँच महीने छः महीने हो गए, तो पाँच महीने से कर रहे हैं आप।
मुझे पाँच महीने हो गए, हाँ मतलब छः महीने टोटल हुआ है विधायक को, छः साढ़े छः महीने, हाँ हाँ हाँ।
तो ये फ्यूचर प्लान क्या है?
फ्यूचर प्लान ऑब्वियसली फिल्म है, वेब सीरीज है, जाहिर सी बात है, और क्या।
फिल्म है, क्या बात है। <laughs> आज हर इंसान चाहता है कि फिल्म्स मिले यार, फाइनली फिल्म्स का ही सोचता है।
हाँ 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 हाँ, still I am searching for that. मतलब अभी भी आज भी कहते हैं पढ़ना बहुत ज़रूरी है, आप थिएटर में जाओ, रीडिंग करना बहुत ज़रूरी है।
वेरी गुड,
वो हम बोलते हैं कि लगता है, मगर आप जब पढ़ोगे ना तब आपको धीरे धीरे एहसास होएगा कि मैं क्यों बोल रहा हूँ।
क्या बात,
वो आपकी आर्ट में जो डेवलपमेंट होएगा होता है। और अभी भी मैं सीख ही रहा हूँ, हमारे सामने इतने सीनियर एक्टर बैठे हैं हमारे सामने, इतना कुछ सीखा इनके साथ। कुछ कुछ सीन ऐसे हैं मैंने इनके साथ बनारस में किए थे, मुझे आज भी वो सीन याद है जिसमें रवि को मैं गोली मारता हूँ।
हाँ।
उस सीन पे जब इन्होंने डायलॉग बोला था, मैंने एक्सपेक्ट भी नहीं किया था, गूज बम्प्स उस समय करंट सीन में, और इनके डायलॉग की वजह से मेरा जो रिएक्शन आया ना, तो give and take.
<laughs> बहुत अच्छा है, Very good. नहीं सही बात है, इस बात में
तो हर सेट पे जैसे यहाँ मेरी माँ बनी गंगा देवी जी, वो भी बहुत सीनियर आर्टिस्ट हूँ, इतनी अच्छी ह्यूमन बीइंग है, उनसे बहुत सीखने मिलता है।
बहुत सीनियर आर्टिस्ट है। हम्म
तो ऐसे हर जगह नए नए लोगों के साथ काम करते हैं, फैमिली जैसे बन जाता है, एंजॉय है, मतलब मज़ा आ रहा है बहुत।
बचपन में सोचा हुआ था कि एक्टर बनना है या कुछ और सोचा था लाइफ में?
हाँ, मगर घर वाले कहते हैं नहीं पढ़ो पढ़ो पढ़ो, I am post graduate still, मगर घर वालों को तब भी एक भरोसा नहीं था।
oh
मगर मैंने साथ साथ डिस्टेंस में मैंने एम बी ए भी किया है।
ओह अच्छा, इतनी पढ़ाई करी।
हाँ हाँ, मैंने पढ़ाई भी की, यहाँ पे आके मैं थिएटर करता, मैंने कहा अब चलो कर दिया तो वो भी कर लेते हैं, घर वाले को उससे भरोसा नहीं था। बट अब देखते हैं, अब उन्हें समझ में आ गया, अब लड़का हाथ से निकल गया है, अब इंडस्ट्री में ही रहेगा।
<laughs> नहीं लेकिन वो खुश है, खुश हैं कि नहीं है?
हाँ, बहुत खुश हैं।
खुश है ना कि भाई आ,
साढ़े आठ बजता है, मेरी पूरी फैमिली, मेरे दादाजी दादी जी भी जरूर देखते हैं Nimki Vidhayak, मेरा पोता आ रहा है भाई, इसमें देखना, प्राउड फील करते हैं।
क्या मतलब पहले मना किया उन लोगों ने,
शुरू में नहीं मना नहीं, मेरे पापा ने हमेशा सपोर्ट किया, जो दिल करे बेटा करो, मगर यही कहते हैं ईमानदारी से हार्ड वर्क करना, मेहनत जरूर रंग लाएगी, पूरा भरोसा है हमेशा है।
मतलब मैं उन माँ बाप को कह रहा हूँ भाई अपने बच्चों को समझो, अगर बच्चे में कुछ हुनर है और अगर आपको लगता है कि वो कर देगा तो एक मौका दो उसको, हो सकता है वो अपने सपनों को साकार कर दे, और नहीं तो फिर फिर आप समझाओ उसको।
हम्म
तो ऑलमोस्ट मैंने देखा कि लोग ज़्यादातर बच्चे यही बोलते हैं माँ बाप नहीं मानते, और मेरा मानना है माँ बाप क्यों नहीं मानेंगे यार, माँ बाप कभी किसी का बुरा तो चाहेंगे नहीं।
कभी नहीं, कभी नहीं,
अगर अगर माँ बाप को आप मतलब बच्चे में लगेगा कि हाँ ये हुनर है, वो कभी रोकेंगे नहीं।
हम्म कभी नहीं रोकेंगे, right.
और आजकल तो बड़ा रेपुटेशन है भाई फिल्म इंडस्ट्री की, ऐसा थोड़ी एक ज़माना हुआ करता था कि बोलते थे film industry।
No doubt competition tough है, हर जगह कंपटीशन है, बट अगर आपकी लगन है, हार्ड वर्क है, डेडिकेशन से हो, अपनी राह पे हो पूरी, जरूर मिलेगी मंजिल, ये याद रखना।
तो मतलब बचपन में सोचा हुआ था करना है एक्टिंग ही, एक्टिंग का ही सोचा था।
हाँ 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 नहीं, पहले मैंने मॉडलिंग की थी, मैं थिएटर करता था। तो वहाँ पे देखिए ये भी एक चमत्कार था, दो हज़ार दस में मिस्टर इलाहाबाद हो रहा था वहाँ पे, तो मैं नहीं करता था मॉडलिंग वॉडलिंग।
हम्म हम्म
मेरा दोस्त कह रहा है, वो था साथ में जिम में आता, तो उसने कहा सागर भाई एक काम करो तुम भी करो ना यार। मैंने कहा भाई मुझे तो वॉक वॉक करना आता नहीं है। शाम को छः बजे प्रोग्राम था, तीन बजे मैंने फॉर्म भरा उसके कहने पे।
हम्म
मैंने कहा मुझे वॉक वॉक सिखाओ, क्या वॉक करूंगा मैं वहां जाके। <laughs> उसने मुझे वॉक वॉक सिखाई, मेरा कॉम्पिटिटर तो सब सिखाई, तीन घंटा उसके लिए भी मेहनत की मैंने, दो तीन घंटा सब चीज गए और मैं मिस्टर इलाहाबाद बन गया दो हज़ार दस में।
हम्म। क्या बात है।
फिर मिस्टर यू पी गया, वहां से सेलेक्ट हो गए, फिर वहां पे गए, तीन दिन रहा, वही था वो लास्ट था मॉडलिंग, वो नहीं करना था, उसमें भी सेकंड जीत के आया वहां पे।
हम्म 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 क्या बात है यार,
फोटोजेनिक फेस अवार्ड मिला मुझे दो हज़ार दस की, जब थिएटर का।
ये सुंदर तो तुम हो माशाअल्लाह सुंदर।
नहीं नहीं नहीं, फिर भी फिर उसके साथ, मगर वहां पे भी एक चीज मुझे एहसास हुई, मैं थिएटर करता था, जब मैंने पहली बार वहां माइक पकड़ा था और मेरे सामने हजारों लोगों की ऑडियंस थी, जब मैं जीता था और वहां बोलना था, तब मुझे एहसास हुआ कि जो मैं थिएटर कर रहा हूँ ना, उसने जो मेरा कॉन्फिडेंस बिल्ड किया, तो वहां पे मुझे लगा कि इतने कॉन्फिडेंस से मैं बोल पा रहा हूँ।
हाँ क्या बात, बोल पा रहा हूँ मतलब।
क्योंकि जब आपके सामने इतने सेट पे भी आप लोग तो देखते हो, सिर्फ हम लोग हैं, मगर यूनिट में सौ सौ लोग होते हैं, लाइट्स वाले, कैमरा वाले, मेकअप दादा, स्पॉट दादा, टेक्नीशियन, सब लोग मिला के।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। तो मतलब उनको उनके सामने फेस करना, वो थिएटर से एक अलग ही कॉन्फिडेंस आ जाता है।
हाँ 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 हाँ, राइट Right right.
बचपन से सोचा और बचपन से जो सोचा वो सपना पूरा हो गया। मतलब आज आप एक चल रहा है नहीं, बट सपना पूरा हो गया ना, मतलब आपने आपने उस जमीन पे पैर रख दिया, आप फिल्म सिटी में बैठो।
नहीं सपना अभी नहीं, अभी तो चल रहा है, I am enjoying it, it's in process. हाँ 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 हाँ, रख दिया रख दिया,
इस वक्त हम फिल्म सिटी में बैठे, सोचो लोगों का सपना होता है कि फिल्म सिटी की मिट्टी सूंघ लें, और हम फिल्म सिटी में शूट कर रहे हैं बाकायदा।
फिल्म सिटी में बैठे हैं, राइट राइट राइट।
तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है डेफिनेटली।
अभी एक चीज़ याद आ गई, अभी तो ज़िंदगी के कितने उड़ाने बाकी हैं, अभी तो ज़िंदगी के कितने रंग बाकी हैं, अभी तो नापी है थोड़ी सी ज़मीन, अभी तो पूरा आसमान बाकी
क्या बात है, वाह वाह वाह, क्या बात है, बहुत अच्छी बात है मनीष। और मनीष, मुझे मनीष याद आ गया, ये वही, सॉरी सॉरी मनीष नहीं, ओ पर मनीष मुझे ऐसी, वो मुझे वही याद आ गया।
है। देखिए ये <laughs> parag, मनीष मेरा वेब सीरीज का रोल है, देखिए उनको वो याद है।
<laughs> नहीं क्योंकि तुमने बहुत अच्छा किया था उसमें और बहुत ही कमाल का रोल किया था।
<laughs>
तो सागर, ये सपना डेफिनेटली आप जब तक हो तब तक आप निरंतर you know आगे बढ़ोगे ही। आप एक सपना, ये सपना पूरा कभी नहीं होता, आप कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ करते रहना।
राइट राइट राइट, कभी नहीं होता।
आ, सिवाय मतलब एज एन एक्टर या कुछ और भी सोचा कि प्रोड्यूसर बन रहे हैं या कुछ और भी सोचा है?
नहीं मुझे एक्टर, वो सब अगर होगा सोचें, वो सब सेकेंडरी चीज़ है, बट अच्छे अच्छे डिफरेंट डिफरेंट रोल करने का मतलब जो एक चैलेंजिंग चीज़ हो, जिस जो कंफर्ट जोन से बाहर रहे, मुझे ये लगता है, जिसमें मेहनत करने, हाँ जाहिर सी बात है।
एक्टर ही बनना है, एक्टर के अलावा कुछ नहीं। हाँ बाहर इस इससे फायदा हुआ आपको?
हाँ
Nimki Vidhayak के बाद लोगों ने रिकॉग्नाइज करना या इस तरह
हाँ, मुझे अभी एक शो और मिल गया था, मिल गया मगर डेट्स एडजस्ट नहीं हो पा रही है।
मिल गया? अरे वाह, ओ हाँ, बट बट
बहुत बड़ा शो, छोड़िए नाम नहीं बोलूँगा, बट मिला, इसी सेम चैनल का स्टार प्लस का आया था, बट वो कुछ चीज़ें हैं, कुछ नहीं हो पाया, तो फिर ज़रूर मिलता है।
ओ मतलब इससे बेनिफिट हुआ।
हाँ, इससे भी बेनिफिट हुआ। देखिए क्या मार्केट में आपकी विजिबिलिटी रहेगी तो फिर वो काम आती है, और ये रोल मेरा बहुत पावरफुल, बहुत अच्छा रोल है, मज़ा आ रहा है, I am enjoying it.
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म एज एन एक्टर क्या तैयारी करते हो मोस्टली आप? Because हर इंसान अपने अपने लेवल पे तैयारी करता है, तो एज एन एक्टर क्या अपने आप को बूस्ट करने की क्या तैयारी करते हो आप?
हाँ हाँ, मतलब जैसे ये कैरेक्टर एकदम डिफरेंट था, इसमें शराबी है, रईस बाप की, सी एम की, नहीं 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 वो नहीं।
तो शराब पीना शुरू तो नहीं की? <laughs>
तो मैंने सोचा कि एक शराबी होगा, मैंने कैसा होगा रईस बाप, उसका बॉडी लैंग्वेज कैसा होगा, जब वो दारू पिएगा तो उसका अंदाज क्या होगा बात करने का, छोटी छोटी माइन्यूट सी चीज़ें होती हैं, ठीक है ना।
हम्म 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 हम्म
अपनी माँ से, और इसमें क्या अपनी सबसे वो रूड रहता है, माँ से भी तुम करके किसी की नहीं है, गुस्सैल बिगड़ा, मतलब कोई तहजीब नहीं है उसको।
हम्म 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 हम्म
तो रियल लाइफ में तो यार बिल्कुल भी ऐसा नहीं है।
बिल्कुल <laughs> बिल्कुल नहीं हो।
मैं मतलब शायद मेरे घर में तू ता भी नहीं होता होगा, जी जी बड़ा होता है ना।
<laughs>
तो फिर उस चीज़ में आना, अब मेरे घर वाले देख रहे हैं ऐसे बात करना, माँ को कभी तुम बोल ही नहीं सकते, इसमें तुम क्या है कि ऊंची आवाज़ में तुमको तो मैं देख लूँ, तो जाहिर सी बात है।
हाँ हाँ हाँ
कभी कभी जब शुरू शुरू में आया था तो इसमें मैं अपनी मम्मी को मम्मा बोलता हूँ, तो इसमें मम्मी बोलना है हमेशा, तो एक बार अरे निकल जाता है, कभी कभी होता है ऐसा।
हाँ। तो मतलब एज एन आर्टिस्ट क्या क्या तैयारी की फिर इसके लिए?
कैरेक्टराइजेशन, बॉडी लैंग्वेज पे वर्क करना, डायलॉग डिलीवरी, इसका टोन एकदम डिफरेंट है, जो कि हम रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ऐसे इस्तेमाल जैसे हम अभी बात कर रहे हैं नहीं है, तो उस टोन पे वर्क करना।
बॉडी लैंग्वेज डिफरेंट है, वर्क करना, ये सब काम किया
हाँ, क्योंकि क्या है वो फ्लो एकदम नेचुरल लगना चाहिए, ये नहीं लगना चाहिए कि फेक कर रहे हैं या सिर्फ रट के लाइन बोल रहे हैं, वो रियल नहीं लगेगा।
डेफिनेटली। हम्म हम्म
तो लैंग्वेज पे वर्क किया, कर करके फ्लो पे आए, थोड़ा बॉडी लैंग्वेज पे वर्क करना, बहुत काम करना पड़ता है एज एन आर्टिस्ट, बहुत काम करना पड़ता है।
मतलब काम करना पड़ता है। आप आपको कोई काम मिल गया तो उसका मतलब ये नहीं कि वो खत्म हो गया, उसके बाद भी निरंतर काम करना है, अपने ऊपर काम करना है।
नहीं तो फिर आप लोगों को मजा कैसे आएगा, फिर लगेगा सागर है, मुझे स्क्रीन पे सागर नहीं दिखना चाहिए ना, फिर parag है तो parag दिखना चाहिए।
<laughs>
अब जो मेरा मनीष आ रहा है वेब सीरीज है, उसमें वो अलग दिखना चाहिए।
क्या बात, वो अलग ही है, अलग ही दिखना है, क्या बात है। आ, कुछ ऐसा कहना चाहोगे जो आ, क्योंकि मेरा ये जो परिवार है ना भाई, मैं हर चीज़ सामने लाता हूँ, कुछ ऐसी बात जो आ, जो तुम्हारे दिल से निकले और उनके दिल तक पहुंचे।
हाँ देखिए, ये जो लाइन है एक्टिंग, ये एक ऐसी लाइन है कि इसमें आपको हर किरदार जीने का मौका मिल सकता है, चाहे आप आर्मी ऑफिसर बनो, कुछ भी कुछ भी जी सकते हो। अगर आना चाहते हो, पागल बनना हो, नौकर बनना, हर चीज को एंजॉय, मस्ती है लाइफ, एंजॉय।
पागल, हाँ
देखो हम लोग बैठे हैं चिल कर रहे हैं, तो बस यही कहूंगा, हार्ड वर्क, हार्ड वर्क करो, ठान लो, अगर चाहिए पैशन फुल एनर्जी से आओगे तो वो चीज जरूर हासिल होगी, बस इतना कहना चाहूंगा।
हाँ हम्म,
And wish you all the best.
नया नया साल है, नया साल।
जरूर आइए, नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं सभी को।
तो ये थे हमारे Sagar wahi साहब, कमाल का इंसान, कमाल की सोच रखने वाला इंसान, और कितने देखा ना बेबाक पने से बिल्कुल बेबाक बात करता है और बिल्कुल सरलता इसके बातों में, इनफैक्ट इसके चेहरे पे दिखती है। और भगवान करे ज़िंदगी भर तू ऐसी रहे बेटा, हाँ मैं तो यही चाहूँगा। और जैसे अभी बोला पापा तो <laughs>
नहीं नहीं नहीं, अरे मैं, you are like my father, सच में, God bless, he is a wonderful human being, wonderful human being, सच में।
तो बस आ, हम सबको प्यार देते रहिए, सागर को प्यार चाहिए, Nimki Vidhayak को प्यार चाहिए, शो को प्यार चाहिए, शो के प्रोड्यूसर जो हैं जमा हबीब साहब उनको उनको प्यार चाहिए, प्रोडक्शन हाउस को प्यार चाहिए, मुझे प्यार चाहिए, सबको प्यार बांटो।
जमा भी
बस खुशियाँ बांटो यार, और अच्छी सोच रखो, अच्छा होगा। गलत की तरफ मत जाना प्लीज़। नए साल में सोचना कि अच्छा करना है कुछ,
और हाँ, एक एक्टर के साथ एक अच्छा इंसान होना बहुत जरूरी है, ये जरूर याद रखिएगा।
बहुत ज़रूरी, बिल्कुल बहुत ज़रूरी है। हाँ यार, कुछ बच्चे गाली गलौज भी करते हैं, मैं उनको भी बोलता हूँ कलाकार तो तुम कलाकार हो ही नहीं सकते अगर तुम ऐसे हो तो।
अच्छे इंसान होंगे तो अच्छे कलाकार जरूर होंगे, ये याद रखिएगा।
क्या बात। तो भाई अभी आ, मुझे ज़रा सेट वेट दिखाओ यार तुम, है ना, है तो सेट वेट दिखाओ ज़रा, सेट वेट तुम्हारा देख लें, तुम्हारा घर कौन सा है, क्या है, है ना।
चलिए पूरा सेट दिखाता हूँ मैं आपको। हाँ, सब चीज पूरा घुमाता हूँ मैं आपको आज।
तो आज पूरा सेट तुम दिखा दो, आज तुम तुम आगे आगे, हम तुम्हारे पीछे पीछे, ठीक है भाई?
अरे चलिए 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 चलिए, ओके आइए।
चलो चलते हैं भाई, चलो आ जाओ चलते हैं।